Hi there, again welcome to my new video of app making series. पिछले वीडियो में हमने कुछ इस तरह का ऐप बनाया था जिसमें हमने एक बटन रखा था और जब हम उस बटन पर टैप करते हैं तो उस बटन का कलर चेंज हो जाता है। आज हम ये वाला ऐप बनाएँगे जिसमें हम दो बटन लेंगे। एक बटन को टैप करेंगे तो दूसरे बटन का कलर चेंज होगा, दूसरे बटन को टैप करेंगे तो पहले बटन का कलर चेंज हो जाएगा। तो चलो देर नहीं करते और फटाफट अपना वीडियो शुरू करते हैं। जिन्हें लॉगिन करना और साइन अप करना नहीं आता है, प्लीज़ मेरे प्रीवियस वीडियोस देख के लॉगिन और साइन अप कर लीजिए। And I will request them to watch my previous videos to get comfortable in the coding and hope all of you have already subscribed my channel. मैं क्योंकि आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो मुझे मोटिवेशन नहीं मिलेगा कि मैं आपके लिए नए नए वीडियोस बनाऊं। So don't delay, let's come to make a new app. Come to the create, go to the app lab again. App lab का interface मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था, तो हम सीधे आज डिज़ाइन पर चलेंगे। मुझे यहाँ पे दो बटन चाहिए तो मैं लूँगी एक ये और again I will click and drag here. ये मैं अपना बटन वन ले लेती हूँ ऊपर वाला। तो जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे, देखिए इसकी प्रॉपर्टीज़ आ गई हैं। इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाके हम इसकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज करेंगे। क्लिक बी टी एन वन, इस पे ऊपर मैं लिख देती हूँ क्लिक वन। इसको रीसाइज मैं यहीं से कर लेती हूँ और ये सब मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ कि कैसे करना है, तो आप प्लीज़ पिछला वीडियो देख के ज़रूर आए। इसका टेक्स्ट कलर चेंज कर लेती हूँ, रेड ब्लू रख लेते हैं आज, और इसका बैकग्राउंड कलर वाइट रख लेते हैं, ना नहीं ग्रीन रख लेते हैं। फॉन्ट साइज बढ़ा देते हैं, ठीक है। वैसे अगर आपको ऐसा ही बटन रखना है तो आप इस बटन को डुप्लीकेट करेंगे तो भी आपको सिमिलर बटन मिल जाएगा। तो आप इस बटन को फिर डिलीट भी कर सकते हैं। तो आपके पास कुछ प्रॉपर्टीज ऑलरेडी सेट हो चुकी है इसमें, क्योंकि आपने इसको डुप्लीकेट किया है। बट अब इसको आपको नाम चेंज करना है तो इसको दे दीजिए क्लिक बटन टू, और यहाँ पे भी मैं दे देती हूँ क्लिक टू, जो भी जो यहाँ टेक्स्ट आएगा क्लिक टू। अब कलर तो मुझे चेंज करना ही है, क्योंकि जब मैं इस पर क्लिक करूँगी तो इसका कलर चेंज होगा और जब मैं इस पर क्लिक करूँगी तो इसका कलर चेंज होगा। तो अभी तो मैंने इसको ग्रीन रखा है और इसको मैं कुछ और रख लेती हूँ।
ये रख लेते हैं हम। चलिए अब हम इसके लिए coding करते हैं। तो वापस हम कोड मोड पे जाएंगे। कोड मोड पे जब आएंगे तो सबसे पहले तो हमें ऑन इवेंट लेना है, क्योंकि हमें इवेंट ट्रिगर करना है। किसके लिए? जब मैं इस पे क्लिक करूंगी तो उसके लिए इवेंट ट्रिगर करना है। क्या करना है, आईडी पे जाएंगे तो क्लिक बटन वन को हमें क्लिक करना है। ये क्लिक यहाँ पे है ही ऑलरेडी। क्लिक करेंगे तो इस बटन का प्रॉपर्टी चेंज होगा, तो सेट प्रॉपर्टी लेंगे हम। यहाँ से सेट प्रॉपर्टी लिया हमने, यहाँ पे हमने स्नैप किया इसको। यहाँ आईडी अब हम कौन सा लेंगे, क्योंकि हमें बटन टू का कलर चेंज करना है, तो यहाँ हम क्लिक बटन टू वाला आईडी लेंगे और उसका क्या करना है, हमें बैकग्राउंड कलर चेंज करना है। अभी उसका बैकग्राउंड कलर सी ब्लू है, तो हम उसको क्या करेंगे, हम येलो रख लेते हैं, येलो ले लेते हैं। चलिए अब हम इतना रन करके देखते हैं कि हम क्लिक वन कर रहे हैं तो क्लिक टू का कलर चेंज हो रहा है कि नहीं। रन करते हैं हम। ये देखिए मैं जब इस पे माउस ला रही हूँ, इसको मैंने टैप किया तो देखिए क्लिक टू का कलर चेंज हो गया है। चलिए अब हम ऐसा के ऐसा coding क्लिक टू के लिए कर लेते हैं कि जब मैं क्लिक टू को टैप करूंगी तो क्लिक वन का कलर चेंज हो जाना चाहिए। तो मुझे क्योंकि सेम coding करनी है तो मैं क्या करूंगी, यहाँ से क्लिक करके ऐसा ड्रैग करूंगी और इन ब्लॉक्स को सिलेक्ट कर लूंगी। फिर कंट्रोल सी, कीबोर्ड से कंट्रोल सी करके इसको कॉपी करूंगी और कंट्रोल वी करके पेस्ट करूंगी। तो ये देखिए ये आ गया, सेम आपके ब्लॉक्स कॉपी हो गए हैं। लेकिन मुझे क्या चाहिए, क्लिक टू के लिए ये इवेंट ट्रिगर करना है, तो मैं यहाँ पे जाऊंगी और क्लिक बटन टू लूंगी कि जब उस पर क्लिक होगा तो क्या होगा, सेट प्रॉपर्टी क्लिक बटन वन के लिए चाहिए मुझे, इस बटन का कलर चेंज होगा। तो मैं यहाँ पे जाके इसको क्लिक बटन वन करूंगी और इसको भी येलो रखना है तो हम येलो रख सकते हैं या कुछ और रखना है तो हम और रख सकते हैं। चलो वाइट रख लेते हैं, वाइट कर देते हैं इसको। अब हम इसको रन करके देखते हैं। अब देखिए जब मैं क्लिक वन पे करूंगी तो ये वाला येलो हो जाना चाहिए, क्योंकि मैंने यहाँ दिया येलो, क्लिक वन, ये येलो हो गया है। अब अगर मैं क्लिक टू पे करती हूँ तो ये वाला वाइट हो जाना चाहिए। चलिए हम करके देखते हैं। क्लिक किया, ये देखिए ये वाला वाइट हो गया है। अब हम एक बार फिर से इसको रन करके देखते हैं। पहले क्लिक टू को हम करेंगे, फिर क्लिक वन को हम टैप करेंगे। तो पहले मैं क्लिक टू पे करती हूँ, देखते हैं ये वाला वाइट हो जाना चाहिए। ये वाइट हो गया है, वेरी गुड। और जब मैं इसको टैप करूंगी तो ये वाला येलो हो जाना चाहिए। ये वाला येलो हो चुका है।
है ना? तो देखा आपने कितना इंटरेस्टिंग और कितना इजी है ऐप बनाना। तो आप भी अपना खुद का एक ऐसा ही ऐप बनाइए और मुझे भी लिंक शेयर कीजिए। चलो अब हम हमारे इस प्रोजेक्ट को रीनेम कर लेते हैं। हम इसको दे देते हैं माय सेकंड ऐप नेम दे देते हैं और सेव कर लेते हैं। जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में बताती हूँ कि अगर आपको इसको शेयर करना है तो आज अगर कोई इस वीडियो पे नया आया और पहली बार देख रहा है तो इसको अगर आपको आपके फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है तो शेयर पे जाएंगे और यहाँ से आप फेसबुक पे शेयर कर सकते हैं, ट्विटर पे शेयर कर सकते हैं, या फिर इस लिंक को यहाँ से सिलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी करके यहाँ पे नए टैब में व्हाट्सएप खोल के आपको जिसको भी शेयर करना हो उसके चैट पे जाके आप वहाँ पे कंट्रोल वी से पेस्ट करके एंटर करेंगे तो आपका ये ऐप शेयर हो जाएगा। तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपने अगर ऐप बनाया है तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे शेयर करके ज़रूर बताएं। So thank you for watching my video and bye bye for now.